CUET से bca करने की सोच रहे हो और कंफ्यूज हो कि भाई कितनी यूनिवर्सिटी में मैं अप्लाई कर सकता हूँ, क्या मैं bca कर सकता हूँ विदाउट मैथ्स। अगर मेरे पास कंप्यूटर साइंस का सब्जेक्ट था, आईपी का सब्जेक्ट था, तो मेरे पास कौन कौन से ऑप्शन है। मैं साइंस बैकग्राउंड से हूँ तो कौन से ऑप्शन अवेलेबल है। अगर मैं नॉन साइंस स्टूडेंट हूँ तो मेरे पास क्या ऑप्शन अवेलेबल है। तो मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ complete solution for B C A through C U E T. आप कितनी यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए CUET की सबसे बड़ी एडवांटेज तो यही है कि भाई आप लोगों के पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं अप्लाई करने के लिए, और साथ में आपके पास एक स्कोप और ऐड हो जाता है कि आप लोगों के पास मल्टीपल ऑप्शंस आप लोगों के पास आ जाता है, जिससे आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस रहता है कि अगर यहाँ नहीं तो वहाँ आप लोगों का एडमिशन हो ही सकता है। तो डिटेल में बात करेंगे किस तरीके से आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, क्या क्या ऑप्शंस है। तो देखिए मैंने आप लोगों के लिए ना एक एक्सेल बनाई है जिसके अंदर मैंने सभी यूनिवर्सिटीज़ के नाम मेंशन करें जो कि आप लोगों को bca कोर्स ऑफर कर रही है CUET के थ्रू। अब ये लिस्ट है तो वैसे बहुत बड़ी, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आप लोगों को बस ध्यान में रखनी है कि भाई आपकी प्रायोरिटी डिपेंड करती है कि आप किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो। आपकी प्रायोरिटी सेंट्रल यूनिवर्सिटी की है, डीम्ड की है, प्राइवेट की है, और ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है आपकी प्रिपरेशन के ऊपर। अगर आप भाई अच्छा स्कोर कर रहे हो, अच्छी प्रिपरेशन है, एग्रेसिवली जा रहे हो, तो डेफिनेटली आप लोगों को जो है स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल सकता है, सेंट्रल में एडमिशन मिल सकता है। नहीं तो भाई अगर प्राइवेट से करना है तो CUET देने की भी कोई नीड नहीं है। तो मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि भाई एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर आप लोगों को कौन कौन से जो है डोमेन्स फिल करने हैं, किस तरीके से फिल करने हैं। bca के एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए आप हमारे साथ जुड़िए, जिसमें हम आप लोगों को मेंटरशिप भी प्रोवाइड करते हैं, साथ में हम आपको गाइड करते हैं एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए भाई आपको कहां से क्या पढ़ना है, कहां से स्टार्ट करना है, जिसके लिए हमारे पास एक स्पेशलाइज्ड कोर्स है। इसके अंदर हम डोमेन्स भी कवर कर रहे हैं, कंप्यूटर फंडामेंटल्स भी कवर कर रहे हैं, और important section throughout the B C A हम सारी चीज़ें जो है यहाँ पे कवर कर रहे हैं। तो इस कोर्स के अंदर आप हमारे साथ एनरोल करिए, आप लोगों को हंड्रेड परसेंट एडमिशन मिलने वाला है आपकी ड्रीम कॉलेज यूनिवर्सिटी के अंदर। और अभी यहाँ पे आप लोगों के लिए एक स्पेशल डिस्काउंट भी चल रहा है, इसके थ्रू आप लोग इसको अवेल कर सकते हैं, बहुत लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए है। और अगर आप ऑफलाइन जुड़ना चाहते हैं तो साउथ दिल्ली छतरपुर में हमारा जो है इंस्टीट्यूट लोकेटेड है। आप हमारी ऑफलाइन क्लासेस के थ्रू अपने bca entrance exam की प्रिपरेशन हमारे साथ जुड़ के कर सकते हैं। चलिए मैं आप लोगों को अब लेके जाता हूँ प्रिपरेशन वाली साइड पे। जो स्टूडेंट ये सोच के परेशान है कि भाई मेहनत तो करनी पड़ेगी ना सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जाने के लिए, और आप इस चीज़ को लेके परेशान है कि भाई एडमिशन मिलेगा नहीं मिलेगा, तो आपको डेफिनेटली एडमिशन मिल सकता है। यही सही टाइम है तैयारी करने का। आप इस वीडियो को आज देख रहे हो, आज से दस दिन बाद देख रहे हो, एक महीने बाद भी देख रहे हो, स्टूडेंट जब तैयारी करते हैं और जो कोई स्टूडेंट सोच लेता है इस चीज़ को कि भाई मेरे को अब ये करना ही करना है, तो वो एक दिन पहले भी तैयारी करना शुरू कर देता है। तो आपको जब पता चल रहा है आप हमारे साथ जुड़िए और हमारे साथ जुड़ के बाकी लोगों की तरह अपनी तैयारी बेहतर बनाइए। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों के पास दो तरीके के स्टूडेंट हैं जो अप्लाई करेंगे इसके अंदर। एक स्टूडेंट वो है भाई जिसके पास अपना जो है सब्जेक्ट्स के बारे में बात करें तो पी सी एम है, ठीक है, कंप्यूटर साइंस है, I P है। एक स्टूडेंट है कॉमर्स बैकग्राउंड का जिसके पास भाई ना तो I P है ना तो सी एस है, वो तो सिर्फ एक मैथ्स के बेसिस पे जो आगे अपना स्ट्रीम को स्विच करना चाह रहा है, कंप्यूटर बैकग्राउंड में जाना चाह रहा है। एक स्टूडेंट ह्यूमैनिटीज़ का है और वो बोल रहा है कि भाई नहीं तो नहीं तो मेरे पास मैथ्स रही है ना तो मेरे पास I P रही है, मैं कैसे bca कर सकता हूँ, आप भी कर सकते हो। तो इसलिए मैंने आप लोगों के लिए जो एक्सेल बनाई है ना, इसके अंदर मैंने सारी चीज़ें मेंशन करी है। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा एनी स्ट्रीम, है ना। एनी स्ट्रीम मतलब कोई भी स्ट्रीम का स्टूडेंट इस यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकता है। और जो स्टूडेंट यहाँ पे है, जहाँ पे मैंने मेंशन करा है सेक्शन वन ए के साथ में मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तो भाई यहाँ पे आपको स्पेसिफिकली सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट तो पड़ेगी ही पड़ेगी। तो अगर मैं बात करूँ इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के बारे में, तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में bca करने के लिए आपके पास होना चाहिए मैथमेटिक्स या फिर स्टैटिस्टिक्स या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या फिर कंप्यूटर रिलेटेड कोई सब्जेक्ट होना जरूरी है। एमिटी डीम्ड यूनिवर्सिटी और जहाँ पे आप लोगों को इनका फीस स्ट्रक्चर भी बहुत हाई देखने को मिलेगा। तो मैंने आप लोगों के लिए ना पूरा पर एक शीट भी बनाई है जिसमें मैंने सारे फीस स्ट्रक्चर भी अरेंज करे आप लोगों के लिए। तो देखिए डीम्ड की जब हम बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है, बहुत ज़्यादा उनकी फ़ीस आप लोगों को ज़्यादा देखने को मिलेगी। मैं हमेशा से ही बोलूँगा कि भाई टारगेट करो स्टेट को और अपनी सेंट्रल को, जिसमें आपको कम से कम फीस लगेगी, क्योंकि आफ्टर ऑल आपको आगे जाके अभी एम सी ए भी करना है, मास्टर्स भी करनी है, तो आपके पास टाइम है चीज़ों को अच्छे से करने के लिए। अगर हम अंडर ग्रेजुएट्स में ज़्यादा अपनी इन्वेस्टमेंट डाल देते हैं तो हमारे पास कहीं ना कहीं एक बर्डन आ जाता है और एक टारगेट बन जाता है कि भाई पहले इसको जस्टिफाई करके दिखाना है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को तभी बचा सकते हैं जब आप अच्छी यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हो। और मैं ये नहीं बोलूँगा कि डीम्ड में भी एडमिशन लेना बुरा है, अगर आपको भाई वहाँ से एक अच्छी आर ओ आई मिल रही है, बेटर रिटर्न्स मिल रहे हैं, तो आप लोगों को कोई नुकसान नहीं है उस चीज़ के अंदर भी आप लोगों को आगे बढ़ के। तो आप लोग क्या करेंगे, Higher Education की एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, क्योंकि हम सिर्फ आप लोगों को ये नहीं बताते कि कहाँ पे आप लोगों को कौन से ऑप्शंस अवेलेबल है, हम आपको ये भी बताते हैं कि आपके लिए कौन सा कॉलेज सुटेबल है। हम आपको कॉलेज के एडमिशन्स में भी हेल्प करते हैं, चाहे वो मैथ्स हो चाहे नॉन मैथ्स हो। और ऐसे कॉलेजेस भी हैं दिल्ली के अंदर जो आप लोगों को कंप्यूटर एप्लीकेशन के साथ साथ में एंड्रॉयड की भी जो है सर्टिफिकेशन दे रहे हैं, इंटर्नशिप्स प्रोवाइड कर रहे हैं, हाईली क्वालिफाइड फैकल्टीज है जो आप लोग पढ़ा रहे हैं सारी चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को Higher Education के प्लेटफॉर्म पे मिलती है, तो आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए बस, ठीक है। अब बात करते हैं कम टू the point कि भाई हमें क्या क्या चीज़ें लेनी चाहिए, क्या क्या एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर हमें फिल करना है। तो जब मैंने पूरे की पूरी लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ को गो थ्रू करा तो मैंने एक चीज़ नोट करी कि भाई देखिए, जो स्टूडेंट अप्लाई कर रहे हैं एनी स्ट्रीम से, उनके लिए मोस्टली जो है जनरल टेस्ट को रखा गया है। जो स्टूडेंट अप्लाई कर रहे हैं फ्रॉम एनी स्ट्रीम, तो उनके लिए जनरल टेस्ट रखा गया है। जो स्टूडेंट अप्लाई कर रहे हैं स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के अंदर, तो वहाँ पे भी दो तरीके की यूनिवर्सिटी, एक तो बोल रहे हैं कि भाई आप मैथ्स हो, चाहे स्टैटिस्टिक्स हो, चाहे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो, या फिर आपके पास सी एस का सब्जेक्ट हो, आप हमारे पास आ सकते हैं, ठीक है। और वहाँ पे डोमेन्स में भी आपसे वो लोग जो क्या मांग रहे हैं, इंग्लिश, मैथ्स, कंप्यूटर साइंस की जो है डिमांड कर रही हैं।
और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो बोल रही हैं कि भाई आप लोगों को फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स भी आपके पास होना चाहिए, यानी कि सिर्फ और सिर्फ साइंस का स्टूडेंट ही हमारे पास अप्लाई करेगा। तो वो यूनिवर्सिटीज़ भी आपके सामने हैं जो स्टूडेंट साइंस स्ट्रीम के, जैसे कि देखिए यहाँ पे साइंस स्ट्रीम की बात कर लेते हैं तो एक यूनिवर्सिटी है हमारे पास वाई बी एन यूनिवर्सिटी। तो ये वाई बी एन यूनिवर्सिटी आपसे बोल रही है कि आपका साइंस में आ, साइंस स्ट्रीम होना ज़रूरी है। दूसरा आपके पास एक ये यूनिवर्सिटी है रामा यूनिवर्सिटी, भी बोल रही है कि भाई साइंस स्ट्रीम का स्टूडेंट ही हमारे पास जो अप्लाई करेगा। और आगे जाते हैं और हमारे पास कौन सी ऐसी यूनिवर्सिटी जो साइंस स्ट्रीम ही मांग रही है, और और तो मेरे को नहीं दिखती। बाकी एक हमारे पास बाबा साहेब भीमराव अम्बेडकर यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे भी आप लोगों से जो है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स जो मांगा जा रहा है। तो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं आप लोगों के सामने, बट मैं ये बोलूँगा मोस्टली यूनिवर्सिटी जो है एन ए स्ट्रीम के थ्रू जो है आप लोगों को अप्लाई करने का मौका दे रही है। अब बात करते हैं कि भाई आप लोगों को CUET के application फॉर्म के अंदर क्या चीज़ फिल करनी है जिससे आप लोग सभी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल हो जाओ और आप लोगों को आराम से यहाँ पे जो है एडमिशन मिल जाए। तो उसके लिए आप लोगों को भाई एक कॉम्बिनेशन अपना सेलेक्ट करना है जो आप लोगों को डेफिनेटली हेल्प करने वाला है आपके application फॉर्म के साथ साथ, जो डेफिनेटली आप लोगों को हेल्प करने वाला है एडमिशन लेने के लिए। पहला क्या है, आप एक लैंग्वेज लो अपना, ठीक है, लैंग्वेज, और दूसरा आपको लेने हैं डोमेन्स। अब डोमेन्स में क्या क्या लेने हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वही है। तो जो स्टूडेंट साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट है वो क्या लेंगे, पी सी एम ले लेंगे, ठीक है। जो स्टूडेंट कॉमर्स स्ट्रीम के हैं वो मैथ्स तो लेंगे ही लेंगे, ठीक है, मैथ्स तो लेना ही लेना है उनको। बाकी अपनी पसंद के दो सब्जेक्ट वो अपने ले लेना। अगर आप किसी और आ, ऐसी यूनिवर्सिटी में भी अप्लाई कर रहे हो जहाँ पे bca के अलावा कोई और कोर्स करवाया जाता है, या फिर आप bca के अलावा कोई और कोर्स भी अप्लाई करना चाह रहे हो, स्पेसिफिकली bca करना चाह रहे हो, तो आप मैथ्स को लेके चलो साथ में बस, ठीक है। और अब जो स्टूडेंट है इसमें और क्या मांगा जा रहा है, मैथ्स आप तभी लेना जब आपके पास मैथ्स का सब्जेक्ट हो। और साइंस वाले स्टूडेंट जिसके पास कंप्यूटर साइंस का सब्जेक्ट हो वो कंप्यूटर साइंस तभी लेना। अब जो स्टूडेंट्स आर्ट्स वाले स्टूडेंट हैं उनको क्या करना है, उनको जनरल टेस्ट लेना है, ठीक है, जनरल टेस्ट लेना है। और जो साइंस के स्टूडेंट हैं उनको इंग्लिश भी लेना है, लैंग्वेज भी लेना है, डोमेन भी लेना है और जी टी भी लेना है। कॉमर्स वाले स्टूडेंट को लैंग्वेज भी लेना है, मैथ्स भी लेना है और जी टी भी लेना है। और ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट को लैंग्वेज भी लेना है, जी टी भी लेना है। तो इस तरीके से आप लोगों को कॉम्बिनेशन बना के चलना है। देखिए मैं अभी आपको ओवरऑल बात करके दिखा रहा हूँ, साफ सीधी बात है। मैं आपसे ये नहीं बोल रहा कि भाई ये वाला सब्जेक्ट लो तभी आपका काम बनेगा, ये आपके ऊपर भी डिपेंड करता है कि भाई आपकी स्ट्रीम क्या है। तो मैं अभी आप लोगों को एक जनरल लेके चल रहा हूँ कि आपकी स्ट्रीम इन सब में से कुछ भी हो सकता है। आपको करना क्या है, आपको कमेंट सेक्शन में ये जरूर मेंशन करना कि भाई मेरी ये स्ट्रीम है, मेरे को कौन सी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना चाहिए। और मैंने आप लोगों के लिए एक एडमिशन सपोर्ट का फॉर्म में नीचे लिंक पिन करा है डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो वो आप लोग जरूर जाके गो थ्रू कर लेना ताकि आप लोगों को हम प्रॉपर सपोर्ट पहुंचा सके अपने एडमिशन सपोर्ट सिस्टम के थ्रू। हमारी टीम ऑफ करियर काउंसलर आप लोगों को प्रॉपर हेल्प करती है। अब आपको करना क्या होगा, कैसे आप अप्लाई करेंगे, ध्यान से देखना। तो आपको यूनिवर्सिटी के अंदर, जिस यूनिवर्सिटी के अंदर bca करना है आपको, जैसे कि मैं अब एग्जांपल ले लेता हूँ, अभी यहाँ पे बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के नाम नहीं है, अभी इसको application फॉर्म को इतनी जल्दी मत फिल करना, अभी इसमें टाइम है application फॉर्म फिल करने के लिए। तो मैं अभी कोई भी एक यूनिवर्सिटी का नाम डाल रहा हूँ, के आर मंगलम यूनिवर्सिटी डाल देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे डेफिनेटली bca हो रहा होगा, और बैचलर ऑफ कंप्यूटर application. अभी बहुत सारे बहुत सारे ऑप्शन इसमें नहीं आए हैं और हमारे पास ऐसे भी ऑप्शन है जो अभी इसमें नहीं आएंगे फिर भी वो bca कराते हैं। तो आप हमारे साथ जुड़िए, पहले कहने का मतलब ये है, जैसे कि B A B S B C A honours in A I and data science मैंने डाल दिया, ठीक है। अब मैं इसको ऐड कर लूँगा और इस तरीके से bca कराने वाली सभी यूनिवर्सिटीज़ का आप नाम ऐड कर लेंगे जिसमें आप एलिजिबल हो एडमिशन लेने के लिए। फिर जाएंगे आप टेस्ट पेपर पे। अब टेस्ट पेपर पे आपको क्या करना है जो आप लोगों को डेफिनेटली श्योर शॉट एडमिशन दिला सकता है किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर। तो आपको एक इंग्लिश लेना है, मैथ्स लेना है, तीसरा आप क्या ले लेंगे, कंप्यूटर साइंस ले लेंगे, ठीक है। चौथा आप अपनी क्लास ट्वेल्थ का कोई सब्जेक्ट ले लेना और एक जनरल टेस्ट तो आपको रखना ही रखना है एडमिशंस के लिए। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनके पास कंप्यूटर साइंस नहीं है लेकिन यूनिवर्सिटी कंप्यूटर साइंस डिमांड कर रही है और स्टूडेंट के दिमाग में ये चीज़ आती है कि भाई मैं क्या करूं कि कंप्यूटर साइंस का एग्जाम दे देता हूं, क्या पता मेरा इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो जाए bca के लिए, है ना। तो आपको करना क्या है, एक चीज़ बहुत ध्यान से सुनना, आप लोगों को अपनी उस यूनिवर्सिटी में कॉल करके पता करना है कि सर मेरे पास क्लास ट्वेल्थ में सब्जेक्ट नहीं था, क्या मैं स्टिल इसमें अप्लाई कर सकता हूँ एडमिशन के लिए? क्योंकि अगर कुछ यूनिवर्सिटीज़ के बारे में बात करें तो बहुत स्ट्रिक्ट है, वो बोलते हैं कि क्लास ट्वेल्थ में जो सब्जेक्ट पढ़ा है वही आप लोगों को देना है। तो it's very safe कि आप उस यूनिवर्सिटी में कॉल करके पता करें कि अगर हमने नहीं लिया है वो क्लास ट्वेल्थ में सब्जेक्ट तो क्या तब भी मैं दे के आ सकता हूँ आपकी यूनिवर्सिटी में। दूसरा, अगर नहीं जा सकते हो, वो नहीं है वो सब्जेक्ट आपके पास, कंप्यूटर साइंस नहीं है, तो आप लोगों को भाई देना चाहिए अपना जनरल टेस्ट, ज़रूरी ज़रूरी आपको देना चाहिए। अब एक बात हम करते हैं, आईपी यूनिवर्सिटी का एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं, ठीक है, सिंपल सा है। आईपी यूनिवर्सिटी का एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं। आईपी यूनिवर्सिटी क्या बोलती है कि आपको एक लैंग्वेज देना है, मैथ्स देना है, कंप्यूटर साइंस देना है, प्लस जनरल टेस्ट देना है, आप हमारे पास bca कोर्स के लिए आ सकते हैं। ये लोग नहीं बोलते कि भाई आपके पास वो क्लास ट्वेल्थ में सब्जेक्ट पढ़ा हुआ ज़रूरी है, नहीं बोलते, बोलते हैं आप दो, आपको देना तो यही होगा, हम आपका स्कोर कंसिडर कर लेंगे एडमिशन के लिए। तो ऐसी भी चीज़ें हो रही हैं। तो what is what you have to do is कि भाई आपको पता करना है अपनी उस यूनिवर्सिटी के अंदर। अगर ये स्टूडेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया, आईपी यूनिवर्सिटी में bca के लिए अप्लाई करना चाह रहा है, I P university state government university है, दिल्ली की बहुत रेप्यूटेड यूनिवर्सिटी है, बहुत सारे कॉलेजेस है bca करने के लिए। अगर आप प्लान बना रहे हो सीयूटी से bca करने के लिए, दिल्ली से करना चाह रहे हो, तो आईपी यूनिवर्सिटी भाई बहुत ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन है। इनके एप्लीकेशन फॉर्म आज की डेट में निकले हुए हैं, जिसका इनका खुद का एंट्रेंस एग्जाम होता है I P U C E T का, उसके बाद जो सीट वैकेंट रह जाती है वो सीयूटी के स्कोर के बेसिस पर एडमिशन लेती है अपना। तो यहाँ पर आप क्या करोगे अप्लाई करने के लिए, इंग्लिश लिया, मैथ्स लिया, कंप्यूटर साइंस डाला आपने और एक जीटी दे दिया। अब आपने ये नहीं पढ़ा है क्लास ट्वेल्थ के अंदर, कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, आपने देना तो पड़ेगा ही, चाहे उसमें आप पाँच नंबर लेके आओ चाहे छः नंबर लेके आओ, और पढ़ा है तो आप इसको अच्छा स्कोर भी कर सकते हो, है ना, आपके ऊपर है। बट ऐसा मत सोचना कि भाई मैं अगर इसको दूंगा, मैंने तो पढ़ा ही नहीं है तो फिर क्या होगा, आ, मेरा तो नंबर ही नहीं आएगा, ऐसा मत सोचो भाई। आपके जैसे बहुत सारे स्टूडेंट जो एग्जाम देते हैं, आपका काम है फाइट करना, आपका काम है उस एग्जाम को अटेम्प्ट देना, just give it a chance अगर आप उसको डेडिकेटेडली करना चाहते हो तो। और सेफ साइड जाना चाहते हो तो भाई जीटी तो जरूर देना। किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर रहे हो तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम जितनी भी यूनिवर्सिटी bca करा रही है सबका नाम डालो और ये कॉम्बिनेशन डालो, आपका हंड्रेड परसेंट एडमिशन होगा ही होगा। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ तो आप जुड़िए जल्दी से जल्दी, और Higher Education की टीम आप लोगों को प्रॉपरली सपोर्ट करने वाली है अपने एडमिशन्स के साथ साथ, अपने काउंसलिंग प्रोसेस के साथ साथ, और अपनी टीम, हमारी जो टीम है प्रॉपर डेडिकेटेड आप लोगों को bca की जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी। आप किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो, आपको हम एडमिशन सपोर्ट भी देते हैं, एंट्रेंस की प्रिपरेशन भी कराते हो, टिल the admission आप लोगों का साथ देते हैं। तो मिलना है आप लोगों को हमसे तो आप higher education institute South Delhi Chhatarpur में आ सकते हैं। एडमिशन सपोर्ट का मैंने फॉर्म नीचे लिंक पिन कर दिया, उसको आप जरूर फिल करके हमसे जुड़िए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशन कंटेंट के साथ। Bye bye, take care, thank you so much.